नागपुर में कार्डियन हॉस्पिटल ने अपनी तीसरी वर्षगांठ पर बियॉन्ड बाईपास 2.0 वॉकथॉन का आयोजन किया, जिसमें बाईपास सर्जरी से गुजरे मरीज शामिल हुए। इस विशेष आयोजन का मुख्य उद्देश्य उन मरीजों को प्रेरित करना था। इस कार्यक्रम के माध्यम से ये संदेश दिया कि बाईपास सर्जरी के बाद भी स्वस्थ और सक्रिय जीवन जी सकते हैं। इस वॉकथॉन में नागपुर शहर के पुलिस आयुक्त डॉक्टर रविंद्र सिंघल विशेष अतिथि के रूप में उपस्थित रहे और उन्होंने सभी प्रतिभागियों का उत्साहवर्धन किया। इस कार्यक्रम के माध्यम से ये बताया गया कि नियमित व्यायाम और स्वस्थ जीवन शैली अपनाकर सर्जरी के बाद भी जीवन को बेहतर बनाया जा सकता है। कार्डियन हॉस्पिटल के निदेशक डॉक्टर निकुंज पवार ने इस मौके पर मार्गदर्शन करते हुए बाईपास सर्जरी के बारे में जानकारी दी। साथ ही वॉकथॉन में बाईपास सर्जरी करवा चुके कई मरीजों ने उत्साह के साथ हिस्सा लिया। इस आयोजन के माध्यम से अपने अनुभव भी साझा किए।
मुझे हार्ट अटैक आया था, फिर मुझे यहाँ पर बाईपास हुआ मेरा और the four vessels were bypass और सर ने बहुत अच्छा ऑपरेशन किया और यहाँ का जो स्टाफ है बहुत अच्छा है, कोऑपरेटिव स्टाफ है और सर तो क्या गोल्डन हैंड है सर का। और बाकी भी जो वार्ड बॉयज़ है, सिस्टर्स है, दे आर वेरी कॉर्डियल, यानी उनका जो टीम वर्क है वो बहुत अच्छा है। एज ए मैं खुद डॉक्टर हूँ तो मुझे लगता है कि एवरीथिंग इज़ परफेक्ट here.
ये एक वॉकेथॉन है जो हमने आयोजित किया है। एक जो बाईपास सर्जरी है, जिसको हम हार्ट सर्जरी बोलते हैं, उससे बहुत लोग भयभीत रहते हैं, डरते हैं कि बाई-, बाईपास हो जाएगा तो शायद उसके बाद पूरी ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी। ये लोगों का जो एक डर है, मैं वो निकालना चाहता हूँ। मैं एक हार्ट सर्जन हूँ और मैंने देखा है कि बहुत अच्छी ज़िंदगी जीते हैं, 20-25 साल जीते हैं। तो इसके कारण कोई रॉन्ग ट्रीटमेंट या आधी ट्रीटमेंट ना लें। अगर बाईपास सजेस्टेड है तो बाईपास कराएं और बाईपास को प्रपोज करने वाला और प्रमोट करने वाला बाईपास पेशेंट से बेटर कोई नहीं है। इसलिए ये हमने beyond bypass where life begins programme किया है।
मैं ये बताना चाहूँगा कि एक, एक तो ये काफ़ी अच्छी शुरुआत रही है ये, और इसमें जो भी इन्वॉल्व है, जैसे 175 मैंने सुना है कि इसमें जिनके बाईपास सर्जरी है या कोई हार्ट प्रॉब्लम्स हैं, वो सब इसमें आज आए हुए हैं। उस तो एक तो हैंडीकैप है और उसके बावजूद भी मतलब यहाँ पे पार्टिसिपेट कर रहे हैं। अ, इसमें ब-, एक तो इससे ये चीज़ें नज़र आती हैं कि how to, uh, keep yourself fit, और ये सब जो है, अ, हमारे को लाइफ में जो भी चीज़ें इस तरह की अगर होती है, इलनेस होती है, तो उससे रुकना नहीं चाहिए। ये एक बहुत बड़ी चीज़ है। अ, मैं खुद स्पोर्ट्स में हूँ। अ, अगर हम मेंटली और फिज़िकली फिट रहते हैं तो इलनेस या इलनेस जो भी आती हैं उससे हम लोग फाइट कर सकते हैं, ऐसा मेरा मानना है।
और मैं खुद इसमें, मेरी भी एक दो सर्जरीज हुई हैं और उससे मैं कभी रुका नहीं हूँ और इनफैक्ट उससे ज़्यादा स्ट्रेंथ मिलती है अपने आप को। हम रिविज़िट करते हैं कि मुझे कहाँ इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है, मुझे और क्या करना चाहिए, क्या मैं कम रह गया। जैसे कोरोना हुआ था उस टाइम पे सब लोग एक बहुत ही बुरे फेज से गुजर रहे थे, बट हम उठे और फाइट कर रहे हैं। तो यही फाइटिंग स्पिरिट जो है सब में रहना चाहिए। इसलिए मैं डॉक्टर्स को, इनको सबको यही रिक्वेस्ट करूँगा कि ये जो एक अच्छी मुहिम उन्होंने शुरू की हुई है, इसी तरह से इसको कर।